बहू, ये ले सर दर्द और घुटने के दर्द की दवा और जूस। लेकिन माँ जी, मैं तो एकदम फिट और फाइन हूँ।
Wow.
अरे तो फिर घर का काम भी कर लेना कलमुहों की कलमुही। Oh no! ये तेरा ससुराल है, मायका नहीं, जो आराम फरमाते रहेगी तो दिन के आठों पहर। माँ जी, ये लो सर दर्द, खांसी और जोड़ों के दर्द की दवाइयाँ और हल्दी वाला दूध। अरे बहू, लेकिन मैं तो एकदम ढिंचाक और चकाचक हूँ।
Wow.
तो फिर आप भी जरा घर के काम कर लीजिए, क्योंकि ये आपका भी ससुराल है, मायका नहीं, जो दिन भर बस सोफे पर बैठकर उसे गरम करती रहती हो। अ, ब, ब, बहू।
Oh no!
अरे यार, आज इस गुलाबों ने छुट्टी क्या ले ली। माँ जी के कमरे की सफाई तो अब मुझे ही करनी पड़ेगी। आइडिया। बन्नो कामिनी के रूम में जाकर हर तरफ गंदी बदबू वाली गैस स्प्रे कर देती है। <laughs> अब देखना ये गंदी बदबू वाली गैस का कमाल।
Oh no!
Acting start. <laughs> माँ जी, <laughs> आपका कमरा आपके पाद की खुशबू से महक रहा है। मैं नहीं करने वाली इसे साफ। अरे बाप रे, लगता है मैंने कल रात भर जो नॉन स्टॉप पाद मारी थी, ये सब उसी का नतीजा है।
Oh no!
अ, अ, ठीक है बहू, अ, तू जा, अब मैं कर लूंगी। <coughs> कंट्रोल करो अपनी पाद को यार। बन्नो बहू, ये क्या बनाया है तूने? कितनी बार कहा है तुझ डाकन से मैंने कि मेरे बेटे राज को बैंगन पसंद है। खबरदार अगर तूने फिर से ये बदतमीज जैसे काम किया तो।
Oh no!
ठीक है माँ जी, आपका हुक्म सर पैरों पर, अ, अ, मेरा मतलब सर आंखों पर।
Wow.
अरे बहू, तू किसी और ग्रह से आई है क्या? ये सब क्या है? सारे पदार्थ बैंगन के?
Wow.
यस माँ जी, बैंगन की सब्जी, बैंगन का भरता, बैंगन का पुलाव, बैंगन का हलवा, बैंगन की कचौरी, बैंगन के चावल, बैंगन की आइसक्रीम।
Oh no!
अब तो राज बहुत खुश हो जाएगा, है ना? <laughs> उठा ले ऊपर वाले।
बहू, सही से चावल साफ करना। हाय राम, ये देख, दो तीन पत्थर दिख रहे हैं। करम जली कहीं की। तो अब क्या माइक्रोस्कोप लगाऊं क्या? अरे बेवकूफ, अकल की अंधी, भगवान ने तुझे दो दो आंखें दी हैं। दो तीन पत्थर साफ करके निकाल नहीं सकती है क्या तू? अच्छा जी, ऐसा है तो फिर आपको भी भगवान ने बत्तीस दांत दिए हैं। दो तीन पत्थर चबा के निगल नहीं सकती क्या आप? हैं? बोलो बोलो। क्या मतलब?